बीजेपी हमेशा ही धार्मिक ध्रुवीकरण के एजेंडे पर काम करती है और जनता को बरगलाने की कोशिश में लगी रहती है, जिससे उसका वोट बैंक बढ़े। और इस धार्मिक ध्रुवीकरण के लिए बीजेपी शासित राज्यों में एक नया पैतरा भी अपनाया गया, जो है Dharm sansad। लेकिन अब इस मामले में सुप्रीम कोर्ट के सख्त होने के बाद Uttarakhand सरकार को बड़ा फैसला लेना पड़ा है। क्या है सरकार का फैसला, ये देखते हैं इस खबर में। देश में पिछले कुछ दिनों से Dharm sansad के जरिए माहौल बिगाड़ने की कोशिश बदस्तूर जारी है। Dharm sansad के जरिए भड़काऊ बयानबाजी की गई, अपमानजनक शब्दों का इस्तेमाल किया गया, लेकिन सरकार ने इस पर कोई कार्रवाई करने के बजाय तमाशबीन बनना बेहतर समझा। लेकिन देश का माहौल बिगड़ते देख सुप्रीम कोर्ट को इसमें दखल देना पड़ा और उसने Uttarakhand और हिमाचल सरकार को जमकर फटकार लगाई। ऐसे में अब सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद Uttarakhand की धामी सरकार को इस मामले पर कार्रवाई करनी पड़ी है, जिसके चलते Uttarakhand के हरिद्वार में होने वाली Dharm sansad पर सरकार ने रोक लगा दी है। इसके साथ ही पूरे इलाके में धारा 144 लागू कर दी गई है। ये Dharm sansad हरिद्वार जिले के रुड़की के जलालपुर में 27 अप्रैल यानी आज होनी थी। गौरतलब है कि बीते दिन ही इस मामले पर सख्त रुख अपनाते हुए सुप्रीम कोर्ट ने सरकार को खरी खोटी सुनाई थी, जिसके तुरंत बाद ही सरकार ने ये फैसला लिया। सरकार को फटकार लगाते हुए कोर्ट ने कहा था कि आपको सुनिश्चित करना चाहिए कि इस तरह की अभद्र टिप्पणियां नहीं की जाएं। सरकार को इस तरह की घटना और अस्वीकार भाषणों को रोकना चाहिए। इसके साथ ही सुप्रीम कोर्ट ने Uttarakhand सरकार से ये सुनिश्चित करने के लिए कहा था कि रुड़की में होने वाली Dharm sansad में कोई अप्रिय घटना ना हो। Justice A M Khanwilkar, justice Abhay Oka और जस्टिस सी टी रविकुमार की पीठ ने Uttarakhand के वकील को चेतावनी दी कि अगर कोई अप्रिय घटना होती है तो मुख्य सचिव को पेश होने के लिए कहा जाएगा। इतना ही नहीं, सुप्रीम कोर्ट ने Uttarakhand के मुख्य सचिव को आदेश दिए थे कि आपने अभी तक जो भी कदम उठाए हैं इसका हलफनामा 9 मई से पहले दाखिल करें। सिर्फ Uttarakhand ही नहीं, कोर्ट ने हिमाचल सरकार को भी आड़े हाथों लिया था और 7 मई तक हलफनामा दाखिल करने का आदेश दिया था। ऐसे में अब सुप्रीम कोर्ट की फटकार के बाद Uttarakhand सरकार सकते में आ गई और उसने राज्य में धारा 144 लागू करते हुए Dharm sansad पर भी रोक लगा दी है। ऐसे में अब हिमाचल सरकार की तरफ से क्या एक्शन लिया जाता है, ये देखने वाली बात होगी। DB live ki report.